नमस्कार दोस्तों, BYJU'S IAS Hindi में आप सभी का स्वागत है। आज हम आपके सामने 13 मई 2021 के समाचार विश्लेषण प्रस्तुत कर रहे हैं, जिसमें द हिंदू अखबार के प्रमुख आलेखों तथा संपादकीय का हम विश्लेषण प्रस्तुत करेंगे। आज की हमारी चर्चा में प्रमुख रूप से हम देखें तो पांच यहाँ पर हम अलग-अलग आर्टिकल को शामिल कर रहे हैं, जिसमें संपादकीय भी साथ में है। पहला, म्यांमार में विरोध की सौ दिन। दूसरा, भुखमरी की बुलेट ट्रेन जैसी तीव्रता। तीसरा, भारत में वैज्ञानिक शिक्षा और तार्किकता। और चौथा, बांग्लादेश द्वारा चीनी पक्ष को क्वैड के संबंध में अस्वीकार करना। और एक अंतिम हम देखेंगे क़ैदियों की सुरक्षा के संबंध में। अंतिम भाग में मुख्य परीक्षा के संबंध में जो अभ्यास प्रश्न है वो आपको दिए जाएंगे और साथ में उनकी संरचना भी दी जाएगी कि आपको उत्तर कैसे लिखना है। हम अपने पहले आर्टिकल को अगर देखें तो ये म्यांमार में वर्तमान में चल रहा जनता का जो विरोध प्रदर्शन है उसके संबंध में है। और इसकी शुरुआत अगर हम देखें तो एक फरवरी को हो गई थी, जब एक तरह से सैन्य सरकार के द्वारा प्रमुख रूप से जो राजधानी नेपिदा है वहां पर एक तरह से नियंत्रण किया गया और जो भी चुनाव नवंबर 2020 में एक तरह से हुए थे, जिनमें वहां की जो प्रमुख पार्टी है National League of Democracy NLD, जिसकी अध्यक्ष हैं आंग सान सू की, उनकी पार्टी के द्वारा जो चुनाव में एक भारी बहुमत से विजय प्राप्त की गई थी उसको एक तरह से नकार दिया गया। सेना के द्वारा एक तरह से आपातकालीन स्थितियों को लागू कर दिया गया और डेमोक्रेसी को यानी जो लोकतांत्रिक वहां पर एक तरह से व्यवस्था थी उसको कुछ समय के लिए सस्पेंड कर दिया गया है। इस आर्टिकल में हम इसी पर चर्चा कर रहे हैं कि ये 100 दिन के समय में म्यांमार में जो परिवर्तन हुए हैं। म्यांमार में देखिए जो वर्तमान घटनाक्रम है उसकी चर्चा अगर हम देखें तो उसकी जो पृष्ठभूमि ऐतिहासिक है उसकी चर्चा करना काफ़ी जरूरी है, क्योंकि म्यांमार में आप देखें उन्नीस सौ बासठ से लगातार एक तरह से सैन्य यहाँ पर नियंत्रण चल रहा है। तो अगर हम एक ऐतिहासिक पृष्ठभूमि देखें तो अगर हम ब्रिटिश समय में देखें 1924 और 26 के समय में देखें तो पहला जो अंग्रेजों और बर्मा उस समय था, अभी वर्तमान में नाम म्यांमार है लेकिन उस समय ये बर्मा कहलाता था, तो एंग्लो बर्मा जो पहला युद्ध था जिसमें यांदबो की संधि हुई। इस संधि के द्वारा अगर हम देखें तो अरकान का जो तटीय भाग है, आप कह सकते हैं म्यांमार का एक तरह से बंगाल की खाड़ी में जो लगता हुआ भाग है प्रमुख रूप से, वो अराकान का जो तटीय हिस्सा है वो एक तरह से ब्रिटिश सरकार को सौंप दिया गया। आगे चल के अट्ठारह सौ बावन में अगर हम देखें तो दूसरा एंग्लो बर्मी युद्ध हुआ, जिसमें रंगून के जो निचले भाग थे जिसको लोअर बर्मा कहा जाता था वो ब्रिटिश सरकार ने अपने नियंत्रण में लिया। पिचासी छियासी में हम देखें तो ब्रिटेन और बर्मा के बीच में एक छोटा युद्ध हुआ और यहाँ पर ब्रिटिश सरकार की तरफ से मांडले पर कब्जा कर लिया गया और बर्मा को ब्रिटिश भारत का एक प्रांत बना दिया गया। आगे चलकर उन्नीस सौ सैंतीस में अगर हम देखें तो ब्रिटेन ने बर्मा को भारत से अलग कर दिया और एक अलग औपनिवेश के रूप में इसका शासन किया जाने लगा। अगर हम आधुनिक समय में आ जाएं तो दूसरे विश्व युद्ध में 1942 में अगर हम देखें तो जापान ने अपनी तरफ से प्रशिक्षित करके एक इंडिपेंडेंट आर्मी बनाई थी, उनकी मदद से उन्होंने बर्मा पर एक तरह से नियंत्रण कर लिया। और बाद में अगर देखें तो ये जो इंडिपेंडेंट आर्मी जिसने जापान की मदद की थी बर्मा पर नियंत्रण करने के लिए, वो एक तरह से जापान के विरोध में आ गई, क्योंकि जापानी शासन का वो एक तरह से बर्मा में विरोध कर रहे थे। इस पार्टी को अगर हम देखें तो anti fascist people's freedom league कहा जाता है, यानी A F P F L.
तो इसके द्वारा एक तरह से जो जापान का नियंत्रण था बर्मा पर उसका फिर विरोध किया गया, जबकि इन्होंने जापान की मदद से ही बर्मा को एक तरह से आज़ाद कराया था ब्रिटिश नियंत्रण से। दूसरे विश्व युद्ध के अगले भाग में आप देखें 1945 में जब जापान थोड़ा कमजोर हुआ तो ब्रिटेन ने आंग सान, आंग सान को आप ध्यान रखें कि म्यांमार में एक तरह से फादर ऑफ नेशन का एक दर्जा दिया जाता है। आंग सान की अगर हम बात करें तो इन्हें बर्मा में संस्थापक के रूप में माना जाता है, यानी आज़ाद बर्मा के प्रमुख संस्थापक के रूप में आंग सान को माना जाता है। और इन्हीं की बेटी हैं आंग सान सू की, जो वर्तमान में एनएलडी की प्रमुख नेता हैं। तो आंग सान के नेतृत्व में ये जो AFPFL था, इन्होंने ब्रिटेन के साथ एक तरह से मदद ली और जापानी कब्जे से बर्मा को आज़ाद कराया। तो आप देखें AFPFL ने पहले जापान की मदद से जो बर्मा है उस पर ब्रिटेन का कब्जा हटाया और जापानी जब नियंत्रण हो गया तो जापान से उसे छुड़ाने के लिए उन्होंने फिर से ब्रिटेन की मदद से एक तरह से जापानियों को वहां से हटाया और म्यांमार का एक तरह से यहाँ पर नियंत्रण वहां के लोगों के द्वारा अपने देश पर कर लिया गया। उन्नीस सौ सैंतालीस में आप देखें आंग सान की हत्या कर दी गई। उन्नीस सौ सैंतालीस में आंग सान की हत्या कर दी गई, उन्हीं के कह सकते हैं पार्टी के कुछ समर्थकों के द्वारा, कह सकते हैं आपस में एक विरोध हुआ पार्टी के अंदर। और इसी AFPFL के नेता यू नू थे, वो म्यांमार में प्रधानमंत्री बने। ध्यान रखें उस समय बर्मा नाम था, वर्तमान म्यांमार नाम। आगे चलकर 1948 में बर्मा के प्रधानमंत्री के रूप में यू नू जब काम कर रहे थे तो एक तरह से बर्मा की स्वतंत्रता हुई और ये पूर्ण रूप से स्वतंत्र देश के रूप में स्थापित हो गया। लेकिन यहाँ पर लोकतांत्रिक व्यवस्था बहुत मजबूत नहीं रह पाई, क्योंकि आगे उन्नीस सौ बासठ में ही यू नू की जो सत्ता थी उसको जनरल एन विन के द्वारा सैन्य तख्तापलट के माध्यम से अलग कर दिया गया। यानी आप कह सकते हैं उन्नीस सौ बासठ से ही सैन्य एक तरह से जो नियंत्रण है वो म्यांमार में प्रारंभ हो गया। इन्होंने संघीय व्यवस्था को समाप्त कर दिया और बर्मा को एक तरह से समाजवाद की तरफ ले जाने का एक विकल्प दिया और एकमात्र राजनीतिक दल के रूप में सोशलिस्ट प्रोग्राम पार्टी का गठन किया गया। यहाँ तक कि जो स्वतंत्र समाचार पत्र थे उन पर भी प्रतिबंध लगा दिए गए। उन्नीस सौ अट्ठासी में अगर हम देखें तो state law and order restoration council का एक गठन किया गया। ये आप ध्यान रखें एक तरह से सैन्य शासन की प्रमुख संस्था है। वर्तमान में आप देखें उन्नीस सौ सत्तानवे में इसका जो नाम है वो वर्तमान समय में आप देखें तो राज्य शांति और विकास परिषद है, state peace and development council. 89 में अगर हम देखें तो आंग सान की बेटी और वर्तमान में जो एनएलडी के नेता हैं आंग सान सू की, उनको घर में नजरबंद करके रख दिया गया। और 1990 में जो एक तरह से आम चुनाव हुए इसमें एनएलडी के द्वारा बड़े पैमाने पर एक जबरदस्त जीत प्राप्त की गई, लेकिन सेना ने उसको एक तरह से पूरी तरह से नकार दिया और सैन्य शासन वहां पर स्थापित रहा और सूकी एक तरह से जेल में ही बंद रही। आगे चलकर 2010 नवंबर में 20 वर्षों के बाद आप देखें तो म्यांमार में चुनाव हुए और वहां की सैन्य एक तरह से जो सरकार थी उनकी समर्थक पार्टी थी union solidarity and development party, उसके द्वारा चुनाव जीते गए। आंग सान सू की की पार्टी ने एक तरह से इसका कह सकते हैं बहिष्कार किया और आगे चलकर 2010 में ही उनको जो उनके घर में नजरबंद किया गया था उससे रिहा कर दिया गया।
2015 में जो एक तरह से आम चुनाव हुए उसमें एनएलडी ने एक तरह से विजय प्राप्त करी और उनके नेतृत्व में सरकार स्थापित हुई। आप ध्यान रखें, म्यांमार में जो भी सरकार स्थापित होती है, जो संसद का पार्ट है, वहां पर सैन्य जो भागीदारी है वो बड़े पैमाने पर रहती है। ये कहना कि लोकतांत्रिक व्यवस्था में पूर्ण रूप से वहां पर जो चुने हुए प्रतिनिधि हैं वो सारा काम करते हैं, तो ऐसा नहीं है। जो सत्ता 2010 से या 2015 में वहां स्थापित हुई है उसमें सैन्य सरकार के या सैन्य के जो प्रतिनिधि हैं उनका बड़ा एक तरह से रोल रहता है। और 2016 मार्च में आप देखें, इसी चुनाव के बाद हातिन क्या राष्ट्रपति के रूप में एक तरह से नियुक्त किए गए। तो आप कह सकते हैं आंग सान सूकी का ये जो आंदोलन था उसके एक लंबे समय के बाद 2016 में एक लोकतांत्रिक व्यवस्था यहाँ पर स्थापित हुई। लेकिन फिर से नवंबर 2020 के जो चुनाव हुए उसमें एनएलडी की जो जीत हुई, आंग सान सूकी ने जो भारी बहुमत से जीत प्राप्त की, उसको सैन्य सत्ता ने अस्वीकार कर दिया और 1 फरवरी 2020 को सैन्य सत्ता ने फिर से नियंत्रण स्थापित कर लिया और एनएलडी पार्टी का जो चुनाव था उसको एक तरह से रद्द कर दिया और आने वाले एक साल के समय के लिए पूर्ण रूप से आपातकाल जैसी स्थिति म्यांमार में घोषणा कर दी गई। वर्तमान में जो सैन्य शासन वहां काम कर रहा है उसके द्वारा कुछ सुझाव भी दिए गए कि किस तरह से वर्तमान में जो विरोध प्रदर्शन है उसको रोका जा सकता है। तो उनका ये कहना है कि एक तरह से 2020 के जो परिणाम है उनको पहले तो रद्द किया जाएगा, वो इस शर्त पर पूर्ण रूप से डटे हुए हैं और उसके पीछे नहीं हटना चाहते हैं, जबकि जो चुनाव है उसके परिणाम को एनएलडी स्वीकार कर रहा है, जबकि सैन्य एक तरह से सत्ता का यह मानना है कि चुनाव में धांधली हुई है, यानी एनएलडी पार्टी की तरफ से धांधली की गई है, ऐसा आरोप सैन्य सत्ता के द्वारा लगाया जा रहा है। तो ये एक तरह से चुनाव को रद्द करने की बात कर रहे हैं, इसे पूर्ण रूप में मान्य किया जाएगा ऐसी संभावनाएं कम है। उनके द्वारा यह भी कहा गया कि एक या दो साल में नए चुनाव कराए जाएंगे जिससे अनुशासित लोकतंत्र आ पाए। अब देखिए, अनुशासित लोकतंत्र का मतलब यह है कि सैन्य एक तरह से जो नियंत्रण है वो जरूर बना रहेगा, तो इसको भी बड़े पैमाने पर एक तरह से स्वीकार नहीं किया गया। तो इन दोनों मांगों को अभी जो सैन्य सत्ता के द्वारा रखी गई है उनको अस्वीकार कर दिया गया है, जो लोग विरोध कर रहे हैं। अब यहाँ पर हम बाहरी देशों की भूमिका देखें या बाहरी संगठनों की भूमिका देखें, जैसे अगर हम आसियान की बात करें, क्योंकि ध्यान रखें कि दक्षिण पूर्व एशिया के जो 10 देशों का समूह आसियान है, म्यांमार भी उसका सदस्य है। आसियान में अगर हम देखें एक तरह से विभाजन जैसी स्थिति है, क्योंकि थाईलैंड, कंबोडिया और वियतनाम जैसे देश हैं वो सैन्य सरकार का साथ दे रहे हैं, जबकि इंडोनेशिया, मलेशिया और सिंगापुर जैसे जो देश हैं वो म्यांमार संकट में मध्यस्थता कर कर एक तरह से जो वहाँ की पार्टी एनएलडी चुनाव जीती है उसको एक तरह समर्थन देने की बात कर रहे हैं। तो आसियान में भी एक तरह से कह सकते हैं विभाजन जैसी स्थिति है। अप्रैल में आप देखें कि इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता में जो आसियान का सम्मेलन हुआ, वहां पर इस शिखर सम्मेलन में एक प्रस्ताव पारित किया गया जिसे 5 सूत्री कार्यक्रम कहा जाता है, जो सैन्य शासन के द्वारा मंजूर किया गया।
इसमें अगर हम देखें तो ये जो एक तरह से पांच सूत्री कार्यक्रम है, ये म्यांमार में जो भी स्थितियां उसको नियंत्रित करने में उपयोगी हो सकता है। लेकिन इसको पूर्ण रूप से आप देखें तो वो एक तरह से एनएलडी का समर्थन नहीं है, खासतौर से आंग सान सू की का। इन पांच कार्यक्रमों में अगर हम पहला देखें तो हिंसा की तत्काल समाप्ति, ये तो एक आवश्यक शर्त है, इसको सभी मानते हैं, दोनों पक्ष, सैन्य भी मान रहे हैं और साथ साथ एनएलडी पार्टी भी मान रही है। मानवीय सहायता की आपूर्ति, यानी जो भी समस्याएं एक तरह से खाद्य समस्या या कोविड नाइन्टीन के कारण जो स्वास्थ्य समस्याएं हैं, वहां पर मानवीय सहायता पहुंचने दी जाए, यहाँ पर भी एक तरह से आपसी मंजूरी है। रचनात्मक संवाद, यानी आपस में बैठ के प्रारंभ करके जो विवाद है उसको हल करने का प्रयास किया जाए। आसियान अध्यक्ष के दूत की यात्रा, यानी आसियान के अध्यक्ष के रूप में जो भी देश होगा उनके जो दूत हैं वो म्यांमार में जाएंगे और एक तरह से आपसी दोनों पक्ष हैं उनके बीच में वार्ताएं करेंगे। और पांचवा, आसियान के जो महासचिव हैं उनके विशेष दूत की यात्रा होगी म्यांमार में, और ये भी एक तरह से दोनों पक्षों के बीच में शांति समझौता करने के लिए और जो वर्तमान गतिरोध है उसको दूर करने का प्रयास किया जाएगा। इन पांचों बिंदुओं से सबसे महत्वपूर्ण जो बात निकल के आ रही है कि आंग सान सू की की जो भूमिका है उसको एक तरह से कमजोर किया जा रहा है और एक तरह से माना यह जा रहा है कि जो सैन्य सत्ता है वो आंग सान सू की को म्यांमार में एक तरह से जो उनका बढ़ता हुआ प्रभाव है उससे हटाने के लिए ये सारी स्थितियों को बना रही है। तो वो किसी भी तरह के उस समझौते पर हस्ताक्षर करने के लिए तैयार होंगे या बातें करेंगे उस पर, अगर सू की को म्यांमार में कमजोर किया जाता है। इन पांचों प्रस्ताव में प्रमुख रूप से यही बात है कि आंग सान सू की को एक तरह से कमजोर किया जाए। तो ये स्थिति भविष्य के लिए बहुत अच्छी नहीं है। अगर हम कुछ शक्तिशाली देशों की बात करें, जैसे यूके का ले लें या यूएसए का ले लें, तो ये सैन्य नियंत्रण का विरोध कर रहे हैं। अब इसका विरोध करने का एक बड़ा कारण यह है कि रूस और चीन जो अमेरिका के विरोधी एक तरह से हैं प्रमुख रूप से, वो सैन्य सत्ता का समर्थन करते हैं। तो म्यांमार में अगर हम देखें तो एकमत एक तरह से किसी तरह का व्यवहार नहीं है। जैसे सुरक्षा परिषद के जो पांच स्थायी सदस्य, उसमें अगर हम चार को देखें, रूस, चीन, यूके और यूएसए, तो यूके यूएसए सैन्य का विरोध कर रहे हैं, जबकि रूस और चीन है वो उनका समर्थन कर रहे हैं। तो इसीलिए सुरक्षा परिषद में किसी भी तरह की म्यांमार के विरोध में कोई प्रस्ताव पारित हो पाएगा इसकी संभावनाएं कम है, क्योंकि रूस और चीन के द्वारा इसका वीटो किया जा सकता है। अब अगर हम भारत की स्थिति को लेकर चलें तो भारत ने एक तरह से विवाद समाधान में अपनी भूमिका निभाने के लिए एक तरह से आसियान को सहयोग देने की बात की है, क्योंकि भारत का मानना है कि आसियान एक महत्वपूर्ण रोल अदा कर सकता है इस समझौते को कराने में और जो विवाद है उसको दूर करने में। दूसरा आप ध्यान रखें कि भारत के लिए उत्तर पूर्वी जो हमारे राज्य हैं वहां पर स्थिरता के लिए म्यांमार में शांति काफी महत्वपूर्ण है। खासतौर से आप देखें अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मिजोरम, इन सब एक तरह से, या नागालैंड की बात करें, इन सब राज्यों से एक तरह से म्यांमार की सीमा बनती है।
उत्तर पूर्व के राज्यों में उग्रवाद को बढ़ावा देने में उन संगठनों का बड़ा योगदान रहा है जो अपने शरणगाह के रूप में म्यांमार का उपयोग करते हैं। और चीन के द्वारा भी एक तरह से म्यांमार की जो भूमि है उसका उपयोग भारत विरोधी कार्यों के लिए किया जाता है। तो इसीलिए भारत सरकार के द्वारा पूर्ण रूप से जो वर्तमान स्थिति है उसमें आंग सान सू की या जो सैन्य सत्ता है उसका किसी एक का खुलकर समर्थन नहीं किया जा रहा है। वो एक तरह से शांति के आधार पर जो समझौता है उसके होने के पक्षधर है और इसके लिए भारत आसियान का जो आधार है उसको सबसे मजबूत रूप में आगे बढ़ा रहा है। भारत के लिए एक दूसरा पक्ष ये है कि हिंद महासागर के साथ में भी एक तरह से म्यांमार की सीमा बनती है और म्यांमार का जो कोकोस द्वीप है वहां पर आप देखें या सित्वे द्वीप की बात करें तो चीन का अच्छा खासा वहां पर प्रभाव है। तो हिंद महासागर में अपनी स्थिति को मजबूत करने के लिए भारत सरकार की तरफ से कोशिश ये है कि म्यांमार में जो भी सत्ता में मजबूती से रहे, चाहे वो सैन्य सरकार हो या एनएलडी के नेतृत्व में आंग सान सू की की सरकार, भारत सरकार अपने प्रभाव को बनाए रखना चाहती है। इसीलिए किसी एक पक्ष की तरफ हम नहीं जा रहे हैं। भविष्य में आसियान की भूमिका यहाँ पर काफी महत्वपूर्ण हो जाती है। भारत म्यांमार के साथ अपने आर्थिक, सामरिक और सांस्कृतिक जो संबंध है उनके आधार पर भविष्य में जो बैठकें हैं उनमें रचनात्मक रूप से मदद करके इस संकट को हल करने के लिए प्रयास कर सकता है। हम अपने दूसरे आर्टिकल पर आते हैं और ये भारत में कोविड नाइन्टीन के समय जो स्थितियां एक तरह से अनियंत्रित हुई हैं, जहां पर लोगों के रोजगार छिने हैं, उनके आय के जो साधन है वो सीमित हो गए हैं और उनके अपने खाद्य स्थिति है उसकी सुरक्षा को लेकर भी एक संकट की स्थिति दिख रही है। तो इन सारी समस्याओं के कारण भारत में भुखमरी की जो स्थिति है उसमें किस तरह से एक परिवर्तन आ रहा है और कैसे उसको रोकने के लिए प्रमुख प्रयास किए जा सकते हैं, इस संबंध में आर्टिकल में चर्चा की गई है। तो ये पेज नंबर सेवन में जीएस पेपर टू में से एक तरह से आप शामिल कर सकते हैं। यहाँ पर अगर हम देखें तो ग्रामीण और शहरी क्षेत्र में एक बड़ा विभाजन दिखाई पड़ा। अगर हम कोविड नाइन्टीन के समय की स्थितियों को देखें, अजीम प्रेमजी विश्वविद्यालय के द्वारा एक रिपोर्ट जारी की गई है जिसको कामकाजी भारत की रिपोर्ट 2021 नाम दिया गया है। तो इस रिपोर्ट के अनुसार जो कुछ तथ्य उनको जरा हम देखते हैं। इस रिपोर्ट का पहला परिणाम यह कहता है कि जो औपचारिक रूप से वेतन पाने वाले कर्मचारी हैं वो दिसंबर 2019 से दिसंबर 2020 के बीच में जो एक वर्ष का समय है उसमें आधे एक तरह से जो कर्मचारी हैं वो अनौपचारिक एक तरह से कार्य में चले गए, यानी नियमित रूप से वेतन के रूप में जो वो कार्य कर रहे थे उससे वो अनियमित वेतन वाली प्रक्रिया में चले गए। तो ये काफी बड़ा एक तरह से आंकड़ा है। दूसरा देखें कि 20% गरीब परिवारों ने अप्रैल और मई 2020 में अपनी संपूर्ण आय खो दी, यानी 20% परिवार ऐसे थे जिन्होंने अप्रैल और मई में जब प्रमुख रूप से लॉकडाउन सबसे पहले कठोरता से अपनाया गया था उन्होंने अपनी पूरी आय एक तरह से खो दी। अगर हम भारत में न्यूनतम मजदूरी का आंकड़ा 375 प्रतिदिन ले लें, जिसे अनूप सतपथी समिति के द्वारा बताया गया, तो अगर हम 375 रुपए प्रतिदिन के अनुसार देखें तो 23 करोड़ व्यक्तियों को इस न्यूनतम आय से नीचे एक तरह से स्थिति में जाना पड़ा। 23 करोड़ व्यक्ति जो इस 375 रुपए प्रतिदिन से ऊपर न्यूनतम मजदूरी प्राप्त कर रहे थे वो इससे नीचे के स्तर पर चले गए, यानी उनकी मजदूरी की प्रतिदिन जो प्राप्ति है उसमें बहुत गिरावट आई है।
ग्रामीण क्षेत्रों में अगर गरीबी की दर में हम वृद्धि देखें तो 15 प्रतिशत की हुई है, जबकि शहरी क्षेत्रों में यही जो वृद्धि है वो 20 प्रतिशत है। तो आंकड़े आप देखें काफी एक तरह से बड़े स्तर पर भारत में गरीबी की स्थिति को और अनौपचारिक रूप से कार्य का बढ़ना और जो एक तरह से न्यूनतम वेतन है उससे निचले स्तर पर वेतन का प्राप्त होना इसको बता रहा है। इसी के साथ साथ देखें हंगर वॉच एक जो रिपोर्ट है उसने अपने साथ काम करने वाले कई संगठनों को मिलाकर एक जांच करी, एक कह सकते हैं एक रिपोर्ट तैयार करी, जिसमें भारत के 11 राज्यों का सर्वेक्षण किया गया और 4000 परिवार इसमें सर्वेक्षण में शामिल किए गए। तो ये जो आंकड़े हैं इनको एक तरह से आप कोविड नाइन्टीन के समय जो भारत में लोगों को समस्याएं हुई उनको लेकर एक तरह से जोड़कर देख सकते हैं। अगर हम शहरी क्षेत्रों में देखें तो माना यह गया कि लगभग आधा या चौथाई, यानी आधी यानी आप बात करें 50%, चौथाई एक तरह से आप बात करें यानी आपका 25%, तो आधे से लेकर चौथाई उनकी जो आमदनी उसमें कमी आ गई। जबकि ग्रामीण क्षेत्र में आप देखें तो ये लगभग एक तिहाई से थोड़ा ज्यादा था, यानी 33% से थोड़ा सा ज्यादा। तो आप देखें शहरी क्षेत्र में ज्यादा एक तरह से आमदनी में कमी हुई। अक्टूबर में अगर ग्रामीण क्षेत्रों में आप देखें 26% व्यक्तियों के पास आय नहीं थी, जबकि शहरी क्षेत्रों में यही आंकड़ा था 30%। अगर हम अक्टूबर 2020 की एक तरह से बात करें तो अक्टूबर 2020 में पिछले वर्ष अगर अक्टूबर 2019 की तुलना में देखें तो 5 में से केवल एक ग्रामीण ऐसा है जिसका पोषण स्तर में कमी नहीं आई है, यानी 2019 अक्टूबर में जितना वो पोषण प्राप्त कर रहा था उतना ही पोषण उसके द्वारा अक्टूबर 2020 में भी प्राप्त किया जा रहा है। लेकिन 5 में से आप देखें यह संख्या कितनी है, एक, यानी यह आंकड़ा लगभग 20% के आसपास है। जबकि अगर शहरों में देखें तो यह स्थिति दोगुना यानी लगभग आप कह सकते हैं 40% के आसपास है। तो शहरों में 40% लोगों ने अपने पोषण स्तर में गिरावट अनुभव की है अगर हम अक्टूबर 2019 की तुलना अक्टूबर 2020 से करें। भोजन के लिए अगर हम उधार लेने की एक परंपरा देखें तो शहरी क्षेत्रों में चौवन परसेंट लोगों ने इसको अपनाया, जबकि ग्रामीण क्षेत्रों में यह केवल 16% से कुछ कम रहा है। तो आप देखें शहरों में स्थितियां ज्यादा एक तरह से खराब रही हैं। कारण लॉकडाउन में शहरों में रहने वाले जो प्रवासी मजदूर हैं वो बड़ी संख्या में पलायन किए, तो ये स्थिति शहरों में इसीलिए ज्यादा भयावह दिख रही है। लगभग सड़सठ परसेंट लोग जो शहरी क्षेत्र में रह रहे हैं उनको अपने भोजन छोड़ने पड़े, यानी जो भोजन की आवश्यकताएं पूरा करने के लिए उनके पास आय नहीं थी, जबकि ग्रामीण क्षेत्रों में यह आंकड़ा इकतालीस परसेंट के आसपास ही था। अगर हम इस तरह की विविधता को लेकर एक तरह से यहाँ पर इस अनुसंधान को देखें तो ये माना गया कि मुसलमानों में लगभग साठ परसेंट, दलितों में लगभग इक्यावन परसेंट, वृद्ध व्यक्तियों में अट्ठावन प्रतिशत जिनकी कोई देखभाल करने वाला नहीं है, और छप्पन प्रतिशत एकल महिला प्रधान परिवार, यानी ऐसे परिवार जिसमें महिलाएं एक तरह से परिवार की प्रमुख हैं, और ऐसे छप्पन परसेंट परिवार हैं जहां पर एक बार एक तरह से भोजन मिला, यानी दोनों मीटिंग के भोजन की व्यवस्था नहीं हो पाई। तो आप देखिए कि विशेष धर्म या जाति ये समूह है वहां पर स्थितियां और खराब हुई हैं। तो ये आंकड़े दिखा रहे हैं कि कहीं ना कहीं खाद्य सुरक्षा को लेकर और रोजगार और आय की जो सुरक्षा उसको लेकर स्थितियां कोविड नाइन्टीन में बहुत खराब हुई हैं।
और इसके लिए उपाय के रूप में आप देखें दो महत्वपूर्ण कानूनों को आधार माना गया है। पहला अगर हम देखें राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम, नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट 2013। इसमें अगर हम देखें तो ग्रामीण आबादी का 75% और शहरी आबादी का 50% उसको कम कीमतों पर एक तरह से हर महीने 5 किलोग्राम खाद्यान्न उपलब्ध कराया जाता है, जिसमें अगर हम चावल देखें तो 3 रुपए प्रति किलो, गेहूं देखें तो 2 रुपए प्रति किलो और मोटा अनाज 1 रुपए प्रति किलो। तो ये कह सकते हैं खाद्य सुरक्षा बड़े पैमाने पर यहाँ पर इस योजना के द्वारा उपलब्ध कराई जाती है। इसी तरीके से अगर हम राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम में देखें तो अंत्योदय अन्न योजना जो आपकी है उसके अंतर्गत भी जो सबसे गरीब परिवार है उनको एक तरह से राशन उपलब्ध कराया जाता है। तो कोविड नाइन्टीन के बाद भारत सरकार की तरफ से अगर हम देखें तो प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना लॉन्च की गई, जिसमें अंत्योदय अन्न योजना जो कार्डधारी थे उनको 5 किलोग्राम राशन और साथ में प्रति व्यक्ति 1 किलो जो दाल है उसको अतिरिक्त रूप में मुफ्त में प्रदान किया गया। अंत्योदय अन्न योजना में अतिरिक्त रूप में 5 किलोग्राम प्रति व्यक्ति को और 1 किलोग्राम प्रति दाल जो व्यक्ति को दी जा रही थी अतिरिक्त रूप में, उसको इसी नवंबर 2020 से बंद कर दिया गया। तो एक तरह से आप देखें कि ये योजनाएं बड़े पैमाने पर लोगों को लाभ दे रही थी और बहुत सारे राज्यों में भी एक तरह से राशन उपलब्ध कराने की अलग-अलग योजनाएं चल रही हैं। तो इनके माध्यम से खाद्य सुरक्षा की जो स्थिति है वो बड़े पैमाने पर एक तरह से मजबूत की जा रही थी। खासतौर से अगर हम राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम की बात करें, यहाँ पर अगर हम देखें तो दो कानून की बात की गई है। एक तो हम यहाँ इसे डिस्कस कर रहे हैं, दूसरा भी आगे हम देखेंगे मनरेगा यानी महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी एक्ट। तो एक तो हम यहाँ डिस्कस कर रहे हैं, दूसरा भी आगे इसकी और चर्चा आएगी। इसके पहले आप देखें कि ये जो आपका हंगर वॉच है जिसका सर्वेक्षण अभी हमने देखा था, उसी सर्वेक्षण के कुछ और आंकड़े अगर हम देखें तो शहरी क्षेत्रों में केवल 27% और ग्रामीण क्षेत्र में आप देखें जबकि 56% परिवार हैं जिनके पास राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा एक्ट के अंतर्गत कार्ड है। इसी के साथ साथ अगर हम देखें कि कोई भी राशन कार्ड नहीं है तो ये शहरी क्षेत्रों में 36% है जबकि ग्रामीण क्षेत्र में 13%। तो आप देखें शहरी क्षेत्र में स्थिति एक तरह से काफी यहाँ पर चिंताजनक है। अगर हम सरकारी रिकॉर्ड देखें तो 2019-20 की तुलना में 2020-21 में मनरेगा के तहत काम जो है उसमें 47% की वृद्धि हुई और रिकॉर्ड 72 लाख परिवारों ने 100 दिन का काम एक तरह से प्राप्त किया। अब तक हमने जितना भी एक तरह से जो सर्वेक्षण किया गया उसके आंकड़े प्रमुख रूप से आप देखें तो ग्रामीण क्षेत्र में स्थितियां थोड़ी सी नियंत्रित हैं। इसका बड़ा कारण यह है कि सार्वजनिक वितरण प्रणाली का जो पीडीएस का पार्ट है उसकी कवरेज ग्रामीण क्षेत्र में काफी ज्यादा है। ग्रामीण क्षेत्रों में मनरेगा जैसी योजनाओं के कारण रोजगार की उपलब्धता काफी हद तक एक तरह से रही, जिस कारण से शहरी क्षेत्रों की तुलना में अगर हम देखें तो ग्रामीण क्षेत्रों में स्थितियों में उतनी ज्यादा एक तरह से खराब स्थिति नहीं थी जैसा शहरी क्षेत्रों में। ये आंकड़ों से एक तरह से आप देखें काफी यहाँ पर क्लियर हो रहा है।
तो आगे की हमारे लिए स्थिति क्या है कि हम भुखमरी की जो स्थिति दिख रही है शहरी क्षेत्रों और कुछ ग्रामीण क्षेत्रों में बढ़ती हुई, उसको नियंत्रित कैसे कर सकते हैं कोविड नाइन्टीन के समय। तो यहाँ पर सरकार को एक तरह से कोशिश ये करनी चाहिए कि जो राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा एक्ट है उसके अंतर्गत जो कवरेज है और जो मात्रा है उसको बढ़ाना चाहिए और ये एक वर्ष के लिए किया जाना चाहिए। दूसरा सुझाव देखिए तो मनरेगा में पात्रता जो एक तरह से कार्य की अभी वर्तमान में 100 दिन है उसको बढ़ाकर एक तरह से 200 दिन करने की आवश्यकता है। तो ये भी एक तरह से रोजगार की उपलब्धता को बढ़ाएगा। शहरी क्षेत्रों में अगर हम देखें तो रोजगार की जो वर्तमान में कमी है, तो लॉकडाउन के बाद अगर रोजगार बढ़ रहे हैं या रोजगार की संभावना कुछ है तो इसके संबंध में परामर्श केंद्र शुरू किए जाने चाहिए, जिससे कि शहरी क्षेत्रों में रोजगार की उपलब्धता को बढ़ाया जा सके और जो प्रवासी मजदूर हैं उनके लिए स्थितियों को अनुकूल किया जा सके। इसी के साथ साथ कोशिश ये होनी चाहिए कि आने वाले कुछ समय के लिए प्रति गरीब घर लगभग सात हजार रुपए की एक जो आर्थिक मदद है जो मजदूरी के रूप में उनको मिल सकती थी, क्योंकि उनके रोजगार छिन गए हैं, तो ये आर्थिक मदद एक तरह से सरकार को देने की आवश्यकता है। तो ये कुछ उपाय हैं जो आर्टिकल में बताए गए हैं कि अगर अपनाए जाएं तो भुखमरी की जो स्थिति है उस पर एक तरह से नियंत्रण पाया जा सकता है। हम अपने नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं, the science teaching and the rationality India needs. तो यहाँ पर हम देखें कि जीएस पेपर थ्री के पार्ट पर एक तरह से आप कह सकते हैं कि भारत में जो वैज्ञानिक एक तरह से सोच है या तार्किकता है उसको विकसित करने की जरूरत है। तो आप देखिए एनसीईआरटी के पूर्व अध्यक्ष हैं कृष्ण कुमार, उनकी तरफ से ये आर्टिकल यहाँ पर दिया गया है। इस आर्टिकल में प्रमुख रूप से कहा यह गया है कि किसी भी देश में अगर वैज्ञानिक सोच का अभाव है तो किसी भी तरह की बीमारी हो या किसी भी तरह की ऐसी समस्या जो वैज्ञानिक एक तरह से सोच से जुड़ी हुई है उसको हल कर पाना उतना आसान नहीं है। जैसे यहाँ पर उन्होंने एग्जाम्पल से बताया कि सामान्य रूप से अगर कोई व्यक्ति है और वो गाड़ी बहुत तेज चलाता है तो उसका ये मानना है कि गाड़ी अगर वो तेज चलाए या धीमी चलाए, एक्सीडेंट क्योंकि होना है, क्योंकि उसका मानना है कि बहुत सारे जो तथ्य हैं जो किसी के जीवन में होते हैं वो पहले से निश्चित हैं। तो ये एक अवैज्ञानिक सोच को दिखाता है, क्योंकि अगर आप धीमे चलें तो संभावना है कि जो एक्सीडेंट है वो बचाए जा सकते हैं, लेकिन क्योंकि आप पहले से मान के चल रहे हैं कि इस तरह के एक्सीडेंट को अवॉइड नहीं किया जा सकता है या इस तरह के दुर्घटनाएं नहीं रोकी जा सकती हैं, तो आप तेजी से वाहन चलाते हैं। तो ये जो आपकी एक तरह से अवैज्ञानिक सोच है उसको कहीं ना कहीं बदलने की एक तरह से हमें आवश्यकता है। और कोविड नाइन्टीन में आप देखें तो इस तरह की स्थितियां भी दिखाई पड़ी हैं। जैसे मास्क को लेकर देखें, सामान्य सा एक तरह से कह सकते हैं कि कोविड व्यवहार है जो सभी को अपनाना चाहिए, लेकिन अभी भी काफी लोग मास्क पहनने से बचते हैं, या अगर पुलिस प्रशासन या किसी के द्वारा इसको पूर्ण रूप से लागू करने का प्रयास किया जाता है तो उसका वो विरोध करते हैं। ऐसी कई घटनाएं आपने देखी होंगी। तो मास्क सामान्य रूप से एक वैज्ञानिक कह सकते हैं एक उपाय है जिसके आधार पर आप संक्रमण से बच सकते हैं। ये ऐसा नहीं है कि अगर आप मास्क लगाएं या नहीं लगाएं तो सब बराबर है, जो नहीं लगा रहे हैं उनको संक्रमण होने की संभावनाएं बहुत ज़्यादा हैं। तो अगर वैज्ञानिक सोच विकसित है तो हम मास्क का एक तरह से जो उपयोग है वो वैज्ञानिक आधार पर करने के लिए अपने आप को आगे बढ़ाएंगे, अन्यथा हम इसको एक तरह से वैकल्पिक रूप में लेंगे। तो अवैज्ञानिक अगर एक तरह से हमारी विचारधारा रहेगी तो हम इस तरह की स्थितियों को नियंत्रित नहीं कर पाएंगे।
इसके पहले भी आप देखें, जैसे अगर हम टाइफाइड की बात करें या अगर हम बात करें डायरिया की, इस तरह की बीमारियां सामान्यतः पानी के एक तरह से प्रदूषित होने से होता है। तो अगर पानी में प्रदूषण है तो उसको उबाल कर काफ़ी हद तक पेयजल को स्वच्छ किया जा सकता है। तो इस तरह की सामान्य स्थिति को अपनाया जा सकता है। लेकिन इसके बारे में एक तरह से जो विचार है वो बच्चों में हम देखें तो बहुत जल्दी स्कूलों में बताया जाता है कि आप पानी को अगर उबाल कर पीते हैं तो ये आपके लिए ज़्यादा सुरक्षित है। लेकिन बच्चों में अगर हम देखें तो हमें प्रायोगिक आधार पर, यानी एक तरह से प्रयोग के द्वारा बच्चों को यह बताना पड़ेगा कि पानी जो प्रदूषित है उसमें एक तरह से सूक्ष्म जीव हैं जो एक तरह से उसको गैर पीने लायक बनाते हैं, यानी उसमें पेयजल की क्षमता नहीं है, वो आपको नुकसान पहुंचा सकते हैं या बीमार कर सकते हैं। तो हमने कभी बच्चों को इस तरह के जो सूक्ष्म जीव है उनके बारे में बताने का प्रयास नहीं किया या उनको प्रायोगिक आधार पर दिखाया नहीं। अगर बता भी दिया तो प्रायोगिक आधार पर नहीं दिखाया। तो ये लोगों में एक तरह से आप कह सकते हैं कि इस तरह की जो वैज्ञानिक स्थिति है उसको मजबूती नहीं देता है। तो आर्टिकल में बेसिकली ये कहा गया है कि भारत में जो शिक्षा का तंत्र है या भारत में पूर्ण एक तरह से लोगों की जो सोच है उसमें वैज्ञानिक रूप में और तार्किकता लाने की आवश्यकता है। तभी एक तरह से कोविड नाइन्टीन या अन्य तरह की जो समस्या भविष्य में आ सकती हैं उनको लेकर हम जन समर्थन प्राप्त कर सकते हैं। तो शिक्षा पे आप देखें कि काफी हद तक बड़ा एक दारोमदार है, क्योंकि प्रायोगिक आधार पर अगर हम एक्सपेरिमेंट के आधार पर शिक्षा को आगे बढ़ाएंगे तो बहुत सारे तथ्य उनके बारे में एक वैज्ञानिक सोच को हम स्थापित कर सकते हैं। अन्यथा अगर हमने सिर्फ किताबें में पढ़ा है, एक आंसर सही रूप में उसका पता लगाया है और केवल किसी प्रश्न के उत्तर के रूप में उसको याद किया है, तो उसके आधार पर वैज्ञानिक सोच को विकसित कर पाना उतना आसान नहीं है। यह आर्टिकल में यह भी कहा गया है कि कुछ लोगों के द्वारा यह भी कहा गया कि पश्चिमी देश में शिक्षा का स्तर इतना ऊंचा है, उसके बाद भी कोविड नाइन्टीन का उतना बड़ा फैलाव वहां पर क्यों हुआ। तो आर्टिकल में यह कहा गया है कि अगर हम पिछले 10 से 15 साल में देखें तो बहुत से पश्चिमी देश ऐसे हैं जहां पर वैज्ञानिक सोच में थोड़ी कमी आई है। तो ये एक बड़ा कारण है। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि हम ये कहें कि केवल भारत में ही वैज्ञानिक सोच की कमी है। वैज्ञानिक सोच जो विकसित देश है पश्चिम के, वहां पर भी एक कमी देखी जा रही है। वैज्ञानिक शिक्षा को हमें बढ़ावा देना होगा, यानी विज्ञान के आधार पर जो हमारी शिक्षा है और कोई भी शिक्षा का रूप है उसमें वैज्ञानिक एक तरह से जो पक्ष है उसको मजबूती से आगे बढ़ाना पड़ेगा। और अगर ऐसा होगा तो विभिन्न प्रकार के हमारी जो तार्किकता है वो विकसित होती है, क्योंकि वैज्ञानिक सोच हमें तार्किक रूप में किसी भी बात को समझने में मदद करती है। तो सामाजिक हमारी जो पूरी व्यवस्था है वो तार्किकता पर तब आधारित होगी जब वैज्ञानिक शिक्षा को बढ़ावा मिलेगा। और वैज्ञानिक शिक्षा मजबूती से आगे तब बढ़ती है जब उसको प्रायोगिक आधार पर, यानी प्रयोग के आधार पर, एक्सपेरिमेंट के आधार पर मजबूती से आगे बढ़ाया जाता है। तो हमारे शिक्षा तंत्र में ये कह सकते हैं आधारभूत बड़े परिवर्तन भविष्य में करने की आवश्यकता है और इससे वैज्ञानिक सोच और तार्किकता है उसको हम भारत में बढ़ा सकते हैं। हम अपने नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं और ये बांग्लादेश के द्वारा एक तरह से चीन की तरफ से जो एक चेतावनी दी गई उसका विरोध किया गया है, क्योंकि चीन की तरफ से बांग्लादेश को एक चेतावनी दी गई कि वो क्वैड जैसे किसी समूह में एक तरह से शामिल होने का प्रयास ना करे।
और इसको लेकर जो बांग्लादेश के विदेश मंत्री हैं उन्होंने चीनी इस बयान का काफी कड़े शब्दों में विरोध किया है, क्योंकि बांग्लादेश का यह कहना है कि बांग्लादेश एक स्वायत्त देश है और उसकी विदेश नीति को लेकर किसी भी तरह का अगर मान लीजिए उसको लगता है कि कुछ परिवर्तन उसे करना है या उसमें कोई वो सुधार करना चाहता है या कोई निर्णय लेना चाहता है तो बांग्लादेश स्वयं लेगा। तो ये जो एक तरह से बांग्लादेश के द्वारा चीनी पक्ष का विरोध किया गया है, ये भविष्य में क्वैड में अन्य देशों के शामिल होने के लिए एक कह सकते हैं कि प्रारंभिक जो आधार है वो दे सकता है। आप ध्यान रखें कि भारत की तरफ से प्रयास है कि बांग्लादेश हो, आप ध्यान रखें भारत की तरफ से प्रयास है कि बांग्लादेश और श्रीलंका जो हिंद महासागर में आपके स्थित देश हैं, जिनका हिंद महासागर से तट बनता है, इनको एक तरह से क्वैड के समूह में एक रूप में आगे शामिल किया जाए। और चीन इसको लेकर काफी एक आशंका भरी स्थिति में बना हुआ है और इसीलिए अभी जो श्रीलंका और बांग्लादेश के दौरे हुए हैं उनके राजनयिकों के, उसमें भी ये बयान सामने आए हैं कि बांग्लादेश और श्रीलंका इस तरह के जो दक्षिण एशिया के देश हैं उनको क्वैड जैसे समूह में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं दिखाना चाहिए। और आप देखें कि वर्तमान में जो वैक्सीन डिप्लोमेसी चल रही है उसका भी चीन एक तरह से प्रयोग कर रहा है कि श्रीलंका और बांग्लादेश जैसे देश हैं वो क्वैड में कहीं शामिल ना हो। क्वैड समूह की अगर हम बात करें तो क्वैड समूह के द्वारा प्रमुख रूप से अगर हम देखें तो एक तरह से उसकी जो विचारधारा है वो 2007 के पार्ट से एक तरह से एक्टिव रूप में चल रही थी, लेकिन अगर हम देखें तो मजबूत रूप में ये 2017 से एक तरह से आगे बढ़ा। अगर हम जापान के पूर्व प्रधानमंत्री शिंजो अबे की बात करें तो उनका एक तरह से इसे विचारधारा माना जाता है, जिसमें भारत की अगर हम बात करें तो एक प्रमुख देश है, इसी के साथ साथ अमेरिका शामिल है, तीसरे देश के रूप में जापान जो इसका प्रमुख एक तरह से प्रवर्तक रहा है, और साथ में एक और देश हमारा है ऑस्ट्रेलिया जो यहाँ पर शामिल है। तो इन चारों देशों के द्वारा मिलकर एक तरह से क्वैड को आगे बढ़ाने का प्रयास है। ऑस्ट्रेलिया की अगर हम बात करें तो ऑस्ट्रेलिया इसमें अठारह उन्नीस में, दो हज़ार अठारह उन्नीस में जब चीन से उनके संबंध थोड़े खराब हुए, खासतौर से अगर हम देखें जो व्यापारिक युद्ध की स्थिति अमेरिका से बनी थी डोनाल्ड ट्रंप के समय में, तो अमेरिका जब डोनाल्ड ट्रंप के एक तरह से शासन में था तो चीन का विरोध है वो बड़े पैमाने पर आगे बढ़ा, खास तौर से जो चीनी व्यापार नीति थी जिससे अमेरिका को नुकसान था। तो ये एक बड़ा आधार था कि अमेरिका ने क्वैड समूह को तेजी से आगे बढ़ाया और आगे चलकर चीनी एक तरह से जो नीतियां थी उनके कारण ऑस्ट्रेलिया ने भी अपने आप को क्वैड में मजबूती से शामिल किया। तो भविष्य में पूरा जो एक तरह से क्वैड का जो आधार है वो इंडो पैसिफिक के लिए है, यानी हिंद महासागर और साथ साथ अगर हम देखें तो प्रशांत महासागर, उन क्षेत्रों में एक तरह से सामरिक स्थिरता को लाना। लेकिन क्वैड को अगर आप केवल एक सामरिक समूह के रूप में देखते हैं तो आप एक तरह से आप देखें कि ये बहुत सटीक रूप में नहीं है, क्योंकि अगर किसी समूह को आप सामरिक रूप में एक तरह से देखते हैं तो जैसा चीन के द्वारा कहा जाता है कि यह एक तरह से एशिया का नाटो है। जैसे नाटो की स्थापना की गई थी रूस को एक तरह से रोकने के लिए, चीन का मानना है कि जो क्वैड है वो एशिया के नाटो जैसी स्थिति बनी हुई है, क्योंकि इसका एक ही उद्देश्य है और वो है चीन को किसी तरह से नियंत्रित करना। यह जो विचारधारा है इसको हटाने के लिए हमें क्वैड के आर्थिक उपयोग को भी एक तरह से बढ़ाना पड़ेगा। आप ध्यान रखें जब से आरसीईपी का गठन हुआ है, रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप, जिसमें आप देखें चीन भी शामिल है, जापान भी शामिल है, ऑस्ट्रेलिया भी शामिल है। तो एक बड़ी महत्वपूर्ण बात है कि अमेरिका को छोड़ दें और भारत को छोड़ दें तो जापान, ऑस्ट्रेलिया ये दोनों आरसीपी में चीन के साथ एक तरह से शामिल है। तो ऐसी स्थिति में आप देखें कि आरसीपी के माध्यम से क्वैड के जो दो देश हैं वो चीन के साथ आर्थिक सहयोग करेंगे। अगर क्वैड को सामरिक के साथ साथ आर्थिक रूप में भी आगे बढ़ाया जाए तो भविष्य में एक तरह से इसकी मजबूती से एक तरह से स्थापना हो सकती है। और जो भी क्षेत्रीय देश हैं, जैसे दक्षिणी चीन सागर के देश हैं या हिंद महासागर में श्रीलंका और बांग्लादेश जैसे देश हैं, वो इसमें शामिल हो सकते हैं। क्योंकि कोई भी देश किसी भी समूह में इसलिए शामिल नहीं होगा कि वो समूह किसी देश को आगे बढ़ने से रोकने के लिए बना है, जैसा चीन के द्वारा क्वैड पर आरोप लगाया जाता है। तो बांग्लादेश, श्रीलंका या दक्षिणी चीन सागर के जो देश हैं या दक्षिण पूर्व एशिया के देशों को अगर हम एक तरह से क्वैड में मजबूती से लाना चाहते हैं तो हमें इसे सामरिक के साथ साथ आर्थिक आधार पर भी आगे बढ़ाने का प्रयास करना पड़ेगा। तो ये केवल एक सैन्य या सामरिक गठबंधन बनकर न रह जाए, इससे इसकी प्रासंगिकता पर सवाल उठेंगे। तो इसीलिए भविष्य में इस तरह के सुधार के माध्यम से हम छोटे देशों को इसमें शामिल करके क्वैड के माध्यम से पूरे इंडो पैसिफिक में आर्थिक और एक तरह से जो सामरिक स्थिति है उसको मजबूती से इन देशों के नियंत्रण में ला सकते हैं और चीन का जो प्रभाव है उसको भी एक तरह से रोक सकते हैं। ध्यान रखें कि क्वैड के माध्यम से जो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है जो चीन के द्वारा प्रारंभ किया गया है, उसके एक विकल्प के रूप में भी हम एक आर्थिक समझौता ला सकते हैं और ये स्थिति आरसीपी का एक तरह से विकल्प भी यहाँ पर तैयार कर सकता है। भविष्य के लिए क्वैड की जो चुनौतियां हैं वो काफी मजबूत हैं। अगर भारत, अमेरिका, जापान और साथ-साथ ऑस्ट्रेलिया इनके द्वारा सामरिक होने के साथ-साथ आर्थिक रूप में अपने आप को यहाँ पर मजबूती से स्थापित किया जाएगा तो क्वैड की प्रासंगिकता को हम लंबे समय तक बनाए रख सकते हैं। हम अपने आज के लास्ट आर्टिकल पर आते हैं और ये प्रोटेक्टिंग प्रिजनर्स, ये आर्टिकल प्रमुख रूप से कैदियों को किस तरह से कोविड नाइन्टीन की जो स्थिति है उससे बचाकर रखा जाए उसके संबंध में है। और इसके संबंध में एक आर्टिकल हम पहले भी चर्चा कर चुके हैं, आप पिछले जो वीडियोस उसमें अगर आप देखेंगे तो आपको मिलेगा। यहाँ पर इस आर्टिकल में हम देखें तो जो दो प्रमुख बिंदु कहे गए हैं उन पर एक तरह से हम चर्चा कर रहे हैं। अर्नेश कुमार का जो निर्णय है उसके संबंध में हम डिटेल में चर्चा कर चुके हैं। तो यहाँ एक पॉइंट बस हमें ये देखना है कि अर्नेश कुमार बनाम बिहार राज्य का जो 2014 का केस था उसमें एक तरह से यह कहा गया था सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कि पुलिस को अनावश्यक गिरफ्तारी से बचना चाहिए और खासकर ऐसे मामले में जहां सात साल से कम की जेल है। तो ऐसी स्थिति में जेलों में जो कैदियों की संख्या उसको हम कम कर सकते हैं। तो ये एक आवश्यक रूप में जो उपाय है उसको अपनाना है। और दूसरा एक महत्वपूर्ण जो उपाय है वो यहाँ पर एक तरह से कहा गया है। तो यहाँ पर न्यायालय ने देश के सभी जिलों में अधिकारियों से सीआरपीसी यानी जो हमारी न्यायिक प्रक्रिया है उसकी धारा चार सौ ए को प्रभावी करने के लिए कहा है। इस धारा के अंतर्गत व्यवस्था यह है कि किसी भी अपराध में जो अधिकतम एक तरह से जेल की अवधि है और कोई व्यक्ति अगर उसका आधा हिस्सा पूरा कर चुका है केवल ट्रायल के माध्यम से, यानी ट्रायल के दौरान ही उसने आधी जेल की अवधि पूरी कर ली है, तो उसको व्यक्तिगत बॉन्ड के आधार पर रिहा किया जा सकता है। यानी कुछ व्यक्तिगत रुपए के रूप में जो बॉन्ड की एक रकम होती है उसको वो जमा करके वो एक तरह से रिहा हो सकता है। तो मान लीजिए अगर तीन साल के अधिकतम कैद का कोई अपराध है और किसी व्यक्ति के द्वारा ऑलरेडी ट्रायल के समय तक दो साल की जेल की अवधि उसने एक तरह से जेल में बिता चुका है, तो उसको यहाँ पर व्यक्तिगत बॉन्ड के आधार पर रिहा किया जा सकता है। तो ये जो 436 ए एक तरह से आर्टिकल है, इसको सीआरपीसी का भारत के सभी जिलों में अधिकारियों के द्वारा लागू करने की एक प्रक्रिया अपनाई जा सकती है। तो ये आप कह सकते हैं प्रमुख रूप में उपाय हैं जिनसे जेल में कैदियों की संख्या को हम घटा सकते हैं और कोविड नाइन्टीन का जो संक्रमण उनको हो सकता है उसकी स्थिति को भी न्यूनतम स्तर पर ला सकते हैं। हमारी इस चर्चा के आधार पर मुख्य परीक्षा से संबंधित अभ्यास प्रश्नों को हम देखते हैं। पहला, म्यांमार संकट के हल की कुंजी सैन्य व्यवस्था के साथ लोकतांत्रिक मूल्यों को मजबूत करने में ही है। उपरोक्त कथन की समीक्षा करें, सबसीमा 250। तो भूमिका में प्रमुख रूप से आपको बताना है कि वर्तमान संकट की पृष्ठभूमि एक तरह से, जैसे नवंबर 2020 का जो चुनाव है उसको एक तरह से रद्द कर देना या आंग सान सू की का ज़्यादा मजबूत हो जाना, जिससे कि सैन्य सत्ता को अपनी जो स्थिति है वो कमजोर प्रतीत हो रही है, ये कारण एक बता सकते हैं। और ये भी आप बता सकते हैं कि उन्नीस सौ बासठ से लगातार सैन्य एक तरह से हस्तक्षेप है वहाँ के प्रशासन में बना रहा है। मुख्य भाग में आप बताएंगे कि सैन्य समूह की ऐतिहासिक भूमिका म्यांमार की आज़ादी के बाद, जैसे बासठ के बाद की जो स्थिति है, विभिन्न जनसंख्या समूहों में अलगाववादी नीति, इस तरह की अलगाववादी नीति जो यहाँ की अलग-अलग जनसंख्या समूह में देखी जाती है, ये भी एक तरह से सैन्य सत्ता को यहाँ पर मजबूती प्रदान करती है। इसी के साथ साथ बाहरी देशों का प्रभाव, जैसे खासतौर पर हम चीन का प्रभाव यहाँ पर देखें तो इन सब स्थितियों के कारण जो सैन्य तानाशाही है वो मजबूती से अपने आप को स्थापित करके यहाँ पर रखी हुई है और जनता का आप कह सकते हैं यहाँ लोकतांत्रिक मूल्य है वो बड़े पैमाने पर स्थापित नहीं हो पाते हैं। तो निष्कर्ष के रूप में वर्तमान समस्या का हल यही हो सकता है, अंतर्राष्ट्रीय दबाव के द्वारा जो सैन्य समूह जो सत्ता पर वर्तमान में काबिज हैं उनको लोकतांत्रिक व्यवस्था को आगे बढ़ाने के लिए एक तरह से विवश किया जा सकता है। तो बिना सैन्य समर्थन के किसी भी तरह का सुधार म्यांमार में वर्तमान में एक तरह से अपेक्षित नहीं है। तो दोनों को एक तरह से साथ में लेकर ही जो वर्तमान समस्या है या वर्तमान जो संकट है उसका हल भविष्य में किया जा सकता है। इस रूप में आप निष्कर्ष को लिख सकते हैं। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, क्वैड समूह को किसी के विरोध के विपरीत सामरिक आर्थिक सहयोग के लिए आगे बढ़ाया जाएगा तब इसकी स्वीकार्यता और सदस्यता को विस्तारित करने में मदद मिलेगी। विस्तृत चर्चा करें, सब सीमा ढाई सौ। तो देखिए जैसे क्वैड की अगर हम बात करें तो इसके गठन और इसके जो उद्देश्य हैं वो बता सकते हैं। प्रारंभिक प्रमुख रूप से चीन के विरोध को माना जाता है, वो आप प्रस्तावना में दे सकते हैं।
मुख्य भाग में आपको बताना है कि चीन के विरोधी समूह के दर्जे के कारण समस्याएं हैं, क्योंकि अगर कोई देश इसमें शामिल होता है तो उसे चीन का विरोधी मान लिया जाता है। तो ये स्थिति एक तरह से इस समूह के विस्तार होने में या बढ़ने में एक बाधा के रूप में माना जाता है। दक्षिण और दक्षिण पूर्व एशिया के जो देश हैं उनका समर्थन मिलने में समस्या होगी, क्योंकि चीन का इन जगहों पर काफी प्रभाव बढ़ा है। इसी के साथ साथ आरसीपी के लागू होने के बाद आर्थिक रूप से जो एक तरह से प्रशांत महासागर के जो प्रमुख देश हैं वो एक तरह से इसमें शामिल हो गए हैं इस आर्थिक समूह में। आगे चलकर क्वैड कमजोर ना हो, इसीलिए इसके सामरिक होने के साथ साथ इसका जो आर्थिक पक्ष है उसको भी हमें भविष्य में एक तरह से मजबूत करने की आवश्यकता है। और निष्कर्ष के रूप में आप कह सकते हैं कि इंडो पैसिफिक में स्वायत्तता और संप्रभुता को मजबूत करने के लिए यह समूह आवश्यक है और इससे दक्षिणी चीन सागर के जो देश हैं उनकी भागीदारी को भी एक तरह से हम बना सकते हैं या उनको भी इसमें साथ में ला सकते हैं, क्योंकि चीन इनके साथ में एक तरह से कह सकते हैं विरोध में चल रहा है। तो सार्वभौमिक उद्देश्य अगर होंगे तो समूह को अधिक प्रासंगिक बनाया जा सकता है, बजाय इसके कि चीन के विरोध के रूप में अगर यह समूह ज्यादा आगे प्रचारित होता है तो ये इसके आगे बढ़ने में एक बड़ी बाधा होगा। इस रूप में अपने आंसर को आप लिख सकते हैं। ये हमारा 13 मई 2021 का समाचार विश्लेषण था। आने वाले समय में अन्य दिनों के समाचार विश्लेषण हम आपको इसी तरह से उपलब्ध कराते रहेंगे। BYJU'S IAS Hindi चैनल को आप बहुत पसंद कर रहे हैं, अधिक से अधिक संख्या में लाइक, शेयर और सब्सक्राइब अवश्य करें। धन्यवाद।